मैं देख रहा हूँ पिछले कुछ दिनों से अमित्षा जी आजगल कैंपेनिंग कर रहे हैं पूरी दिल्ली के अंदर बहुत अच्छी बात है लेकिन वो जिस तरह से अपना जो कुछ काम हुआ पांच साल के अंदर दिल्ली के लोगों का जिस तरह से मजाक उड़ा रहे हैं वो सही नहीं है जो कुछ हमने करा आपके साथ मिलके करा मैंने कुछ नहीं करा अभी थोड़े दिन पहले वो एक इलाके में गए बोले दिल्ली में केज रिवाल ने एक भी CCTV कैमरा नहीं लगाया बोले मैं ढून रहा हूं तो जहां से स्टेज से खड़े होके भाशन दे रहे थे अगले दिन वहां की आर डप्लुए ने CCTV कैमरे की रिकॉर्डिंग निकाल के उनको बेजदी बोले जी बाशन दे रहे थे उसके उपरी CCTV लगा हुआ खाई हमने नहीं करा हमने नहीं करा लोग ने तो CCTV कैमरे पूरे दिल्ली के अंदर फिर अगले दिन जब उन्होंने भाशन दिया तो उनको लगा कुछ गलती हो गई तो अगले दिन यह नहीं बोले एक भी नहीं लगा, बोले केज दिवान ने कुछ कैमरे लगाए, मैं उनकी जानकारी के लिए बता दू, दिल्ली में 2 लाख कैमरे लग चुके हैं, cctv कैमरे, दो लाख कैमरे लग चुके और इसकी कमिनियों ने देंगे पूरी दिल्ली के चपपे चपपे पे लगा रहे हैं दस लाख भी लगाने पड़े तो लगाएंगे दिल्ली का कोई कोना नहीं छोड़ने वाले पर मैं उनसे पूछना चाहता हूं दिल्ली तो चोटा सा राज्य है हमारे पास थो चोटा सा बजट है आधाफ राज्य हें हमने दिल्ली में दो लाख कैमरे लगा दिये पां साल में आप एक ही कैमरा लगवा DNA लगवा नहीं गाली गलोज करने से क्या फाइदा है तुमने एक भी नहीं लगाए रहे आप लगवा दो जी दो चार आप भी लगवा दो अच्छे काम में तो सबको आहूती देनी चीए थोड़ा सा आप भी डाल देते सारा निर्भया फंड तो आप ही के पास पड़ा है दो चार आप उसके बाद पूरी दिल्ली में शिक्षा करांती हो रही है सरकारी स्कूल इतने अच्छे हो गए सरकारी स्कूल शांदार हो गए प्राइवेट स्कूलों की फीस नहीं बढ़ने दी पूरे देश के अंदर चर्चा हो रही है और यह मैंने नहीं किया अपने दिल्ली के लोगों ने किया मैंने क्या कि रहा हमने स्कूलों की बिल्डिंग अच्छी कर दी हमने स्कूलों के अंदर सारी विवस्था कर दी इस साल दिल्ली के सरकारी स्कूलों के नतीजे 96% नतीजे आये 96% और दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों के नतीजे 93% आये है भारत के इतिहा और आप UP में चले जाओ, हर्याना चले जाओ, बिहार चले जाओ, मध्यपरदेश चले जाओ, राजस्थान चले जाओ, वहां के सरकारी स्कूलों के नतीजे आते हैं 40%, 42%, 45% और दिल्ली के नतीजे आ रहे 96%. यह दिल्ली वालों के 96% नतीजे कैसे आए, केजनी वाल ने तो बस विवस्था करी थी, हमारे बच्चों ने रात दिन बैठ के पढ़ाई करी थी, हमारे बच्चों ने महनत करी थी, हमारे टीचर्स ने महनत करी थी, 65,000 टीचर हैं हमारे, उन्होंने महनत करी थी, 16,000,000 बच् जिने हमारी शिक्षा विवस्था के उपर प्रश्ण चेन खड़ा किया, बोले दिली की पढ़ाई बिल्कुल खराब है, बोले दिली के स्कूल बिल्कुल खराब है, मैं उनको कहना चाहता हूँ, आप मेरे को गाली दे लो, केजरीवाल को गाली दे लो, आपको केजरीवाल से बहुत मेहनत करें, उनका अपमान मत करो, उनका मजाक मत उड़ाओ, अच्छी राजनीती तो यह होती है, हमने हजार स्कूल ठीक करें, आप एक स्कूल ठीक कर देतें, MCD तो आपके पास है, MCD के स्कूलों में से एक स्कूल ठीक कर देते आप, उसमें तो बड़ अपन, उसमें तो अच्छी चीज, लेकिन हमारे बच्चों को इस तरह से, मैं सोच रहा था, टीवी में जब ये बच्चे बैठके देख रहे होंगे, कि उनके ग्रह मंत्री उनका पारते हो रहे हैं, यह दो सही नहीं है, यहाँ पर बहुत सारे लोग BJP वाले भी होंगे, बहुत सारे लोग Congress वाले भी होंगे, मैं आप सब को कहना चाहता हूँ, जो BJP का है, BJP में ही रहना, जो Congress का है, Congress में ही रहना, लेकिन इस बार सारे जने मिलके जाड़ों पे वोट दे देना आप पूछो के क्यों वो इसलिए क्योंकि बाई साब पिछले पांच साल में बहुत मेहनत करी है बहुत मेहनत करके ये स्कूल अस्पताल ठीक करें हैं अब अगर आपने किसी और को वोट दे दिया ये स्कूल अस्पताल फिर खराब हो जाएंगे मैं अपने लिए वोट नहीं मांग रहा केज रिवाल को मुख्य मंतरी बनने की कोई इच्छा नहीं है मैं दिल्ली के लिए वोट मांग रहा हूं मैं अपने बच्चों के भविश्य के लिए वोट मांग रहा हूं मैं आपके परिवार के लिए वोट मांग रहा हूं मैं स्कू स्कूल और हस्पताल अच्छे हो रहे हैं, सरकारी स्कूल इतने अच्छे हो रहे हैं, सरकारी हस्पताल इतने अच्छे हो रहे हैं, इसको रोकने मत देना, इस पे ब्रेक मत लगा देना, एक बार के लिए सारे जन अपनी पार्टी बूल जाओ, एक बार के लिए सारे जन अपन अमिच्छा जी एक किसी भाजपा के कारेकरता के खाना खाने गए थे बहुत अच्छी बात है जाना चे अपने कारेकरताओं के लेकिन मैं उनसे पूछना चाहता हूँ आज पांच साल के बाद चुनाओ के पहले आपको अपने कारेकरताओं की याद आई जब आपके भाजप के कारेकरताओं की बिजली के बिल बढ़ रहे थे तब कहां थे केजरी वाल आपके बिजली के बिल कम करवा रहा था जब उत्तरपरदेश और हर्याना की सरकारे भाजपा की सरकारे अपने राज्यों के अंदर बिजली के बिल लगातार बढ़ाती जा रही थी दिल्ली के कम होते जा रहे थे लगा था है जब पूरे देश के अंदर आप लोगों ने महँगाई क रखिए है कुरे देश के अंदर ऐसा सिस्टम कर था कि लोगों का खर्चानी चल रहा दिल्ले के अंदर लोगों को फ़ोड़ी से राहत मिल रही है विजली के बिल जीर हो गए पानी के बिल जीर हो गए शिक्षास मुफ्त हो गई स्वास्त मुफ्त हो गया दवाईया मुफ्त हो गई महिलां का किराया मुफ्त हो गया तो दोस्तों अपने को ये जो राजनीती आप लोगों ने शुरू की है पांच साल पहले आप लड़के हैं, नएने लड़के हैं, संघर्षील हैं, डरते नहीं हैं किसी से, इनको एक मौका मिलना चाहिए, आपने दोनों पार्टियों को एक को तीन सीट दी, एक को जीरो सीट दी, और हम लोगों को मौका दिया, पांच साल के अंदर आपकी सरकार ने इतने काम करें हैं, आज पांच साल के बाद आपके पास एक और मौका आया है, देश की राजनिती बदलने का, इस बार काम के उपर वोट पढ़ना चाहिए, धरम और जाती के उपर वोट नहीं पढ़ना चाहिए, मैं आप से पूछना चाहता हूँ, सब्तर साल में, मेरे तो इतनी उमर नहीं हैं, या बहुत सारे एक्सपिरियंस्ट लोग बैठे हैं, सब्तर साल में, भाई साब याद करके बता दो, भारत के इतिहास में किसी राज्य में, कभी किसी पार्टी ने, इस बात के वोट मांग पूरे भारत के सब्तर साल के इतिहास में किसी पार्टी ने काओ, जी हमने अस्पिताल अच्छे कर दिया, इसलिए वोट दे दो, हम लोग हमेशा सोचा करते थे ना, यार ये सरकारे बनती हैं, कुछ हमारे काम तो होती नहीं, एक बार ये, एक बार वो, एक बार ये, एक ब समरे लगा रहे है, का डेंगू ठीक कर रही है, इतने सारे काम कर रही है, इस बार सारे जने मिलके, एक बार फिर से अपने को राजनीती बदलने का मौका आया है, आठ तारिक को चनावें, आठ तारिक को इस बार सारे जने जाना, और जाडू पे इतना बटन दबाना, इतन बटन दवाना बटन ही खराब हो जाए भारत मता की